AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल पर देख भी रहे होंगे कि lekhpal bharti PH-OH धरना, तो क्या है मौके पर धरने की अपडेट, चलिए उसको देखते हैं। और वहीं आप देख रहे हैं कि राष्ट्रीय दिव्यांग पार्टी के अध्यक्ष जी बिल्कुल ही आपके सपोर्ट के लिए उन्होंने पूरा दमखम लगा दिया है। अब बस एक फरियाद, अभी नहीं तो कभी नहीं। धरने में विशेष क्या, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों में भी जमकर शेयर करें। देखिए, धरने की शुरुआत सतीश जी और कृष्णा जी ने किया और उन्होंने आज धरने को यहाँ तक पहुँचाया है और बहुत कुछ परिवर्तन हुआ है। अब बात जो है वो लेखपाल 188 पद जो अपने हैं उसको लेने की, अभी तक उस पर कोई सुनवाई नहीं हुई है। वह कब होगी, तो उसके लिए <clears throat> एक फरियाद अब और ज़रूरी है। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें। देखिए, चलिए आगे की अपडेट देखते हैं। ये देखिए, धरने में जो लोग हैं उन्होंने सबसे पहले आप सभी <clears throat> दिव्यांग भाई बहनों से आग्रह किया है कि 14 अक्टूबर को जो है राजस्व परिषद कैसरबाद, कैसरबाग लखनऊ जो है आप सभी को आना है। सभी दिव्यांग साथी वहां आने के लिए तैयार रहें। उसके बाद बीरेन जी के नेतृत्व में बीजेपी कार्यालय का घेराव 23 अक्टूबर या 25 अक्टूबर, अब इन तिथियों में थोड़ा सा कंफ्यूजन सा है क्योंकि अभी कंफर्म नहीं हो पाया है। हालांकि दो एक दिन में कंफर्म हो जाएगा, कुछ बातें हैं। माननीय अध्यक्ष जी ने 23 और 25 में कुछ थोड़ा सा उनके पास व्यस्तता है, उसी के लिए। चलिए आगे की भी अपडेट देखते हैं। ये देखिए, उन्होंने बीरेन जी ने ही ये संबोधन दिया है कि लेखपाल पद पर चयनित दिव्यांगजन दस माह से इको गार्डन लखनऊ में धरना अनशन कर रहे हैं। सरकार व उसके भ्रष्ट अधिकारी दिव्यांगजन की फरियाद नहीं सुन रहे। ये तानाशाही है। उत्तर प्रदेश के दिव्यांग संगठनों को अब सड़क पर उतरकर दिव्यांगजन को न्याय दिलाना होगा। आइए, अगर आप सभी संगठन दिव्यांगजन के सच्चे हितैषी हैं तो दिव्यांग महागठबंधन के तत्वाधान में लेखपाल पद पर चयनित दिव्यांगजन को न्याय दिलाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश मुख्यालय विधानसभा के सामने 23 अक्टूबर को घेराव करें। सहमत हो तो जवाब जरूर दें। मनीष कुमार प्रसाद जो है अध्यक्ष जी हैं और महासचिव वीरेंद्र जी हैं। ये दिव्यांग महागठबंधन की तरफ से सभी को भेजा गया पत्र है, लेकिन इसमें तिथि में थोड़ा सा परिवर्तन आया हुआ है कि 23 की जगह शायद 25 है, लेकिन अभी भी कंफर्म नहीं है, क्योंकि आपको दूसरी भी अपडेट दे देते हैं। ये देखिए, दिव्यांग महागठबंधन जिंदाबाद, समस्त दिव्यांग संगठन जिंदाबाद। लेखपाल पद पर चयनित दिव्यांगजन 10 माह से इको गार्डन लखनऊ में धरना अनशन कर रहे हैं। सरकार व उसके भ्रष्ट अधिकारी दिव्यांगजन की फरियाद नहीं सुन रहे हैं। ये तानाशाही है। उत्तर प्रदेश के दिव्यांग संगठनों को अब सड़क पर उतरकर दिव्यांगजन को न्याय दिलाना होगा। आइए, अगर आप सभी संगठन दिव्यांगजन के सच्चे हितैषी हैं तो दिव्यांग महागठबंधन के तत्वाधान में लेखपाल पद पर चयनित दिव्यांगजन को न्याय दिलाने के लिए भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश मुख्यालय विधानसभा के सामने 25 अक्टूबर को घेराव करें। सहमत हो तो जवाब जरूर दें। निवेदक मनीष प्रसाद अध्यक्ष जी हैं और वहीं वीरेंद्र कुमार महासचिव दिव्यांग महागठबंधन। तो ये बात की अपडेट है, इसलिए ये कंफर्म है कि मीन्स धरना जो है वो 25 तारीख को आग्रह है, लेकिन उससे पहले आप सभी को 14 अक्टूबर को राजस्व परिषद कैसरबाग लखनऊ पहुंचना है, जहां की आपके ही साथी कृष्णा जी, सतीश जी और उनके साथ अन्य लोग मौजूद रहेंगे। क्योंकि ये अध्यक्ष जी ने जो जैसा डिसीजन लिया है और मैंने संबोधित किया है, उसे अनुरूप कार्य करना है। तो वहीं आप सभी को एक बार पुनः ये लाइनें मैं समर्पित जरूर करूंगा कि आप हार न माने। <clears throat> पुनः मैं उत्साहवर्धन इन पंक्तियों से करता हूँ।
कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना खड़ता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो भाई बहनों, अगर आप कोशिश करेंगे तो आपकी हार नहीं होगी, हार में ही जीत छुपी है, इसलिए प्रयास तो ज़रूरी है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। जैसे ही कोई अपडेट आती है, फिलहाल तेईस या पच्चीस में जो कंफ्यूजन है, जैसे ही स्पष्ट निर्देश मिल जाएगा, हालांकि लेटेस्ट में पच्चीस को ही मिला है, जैसे ही मिलता है आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Okay, thank you.